Hello everyone, welcome to our channel Baat Pate ki। मैं हूं दीपा और आज हम बात करेंगे सेसमे सीड या तिल के बीजों के बारे में, उसकी इंपॉर्टेंस, उसके बेनिफिट्स के बारे में और किस तरह से तिल को हम अपनी diet में ऐड कर सकते हैं, अलग-अलग कौन-कौन से तरीके होते हैं जिससे हम अपनी diet को बहुत ज़्यादा पावरफुल और न्यूट्रिशियस बना सकें। सेसमे सीड दुनिया की कुछ ऐसी क्रॉप्स में से है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस और पावरफुल है। ये कुछ ऐसी क्रॉप्स में से जिसे पहली बार ऑयल एक्सट्रैक्शन के प्रोसेस के लिए यूज़ किया गया था और इसे बहुत अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि जिंजली, तिल, सिमसिम, बेनीसीड, बेनी, सेसमम। और ये ज़्यादातर ये जो क्रॉप है ये एशिया और अफ्रीका में कल्टीवेट की जाती है और 70% जो है मेनली एशिया से ही वर्ल्ड की प्रोडक्शन आती है। तो ये थी कुछ बातें जो सेसमी सीड के बारे में थी। अब हम बात करते हैं सेसमी सीड में ऐसी क्या चीज़ें होती है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है और किस-किस जगह पे ये हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। सेसमे सीड में प्रोटीन होता है, ऑयल्स होते हैं और बहुत ज़्यादा अलग-अलग न्यूट्रिशंस होते हैं, न्यूट्रिएंट्स कंपाउंड्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। तिल में सेसमोलिन, सेसमिन और लिग्नेंस बहुत ही सिग्निफिकेंट अमाउंट में मिलते हैं, जिसके कारण इसमें बहुत ज़्यादा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी हो जाती है और इसी के कारण इसका जो ऑयल है ये बहुत ही अच्छी ऑक्सीडेशन स्टेबिलिटी दिखाता है और इसी के कारण ये हमारे ब्लड सीरम पे बहुत ही पॉजिटिवली इफेक्ट करता है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और लीवर फंक्शन में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसी के कारण ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को लोअर करता है। इसमें जो लिग्नेंस प्रेजेंट होते हैं और सेसमोलिन या सेसमिन प्रेजेंट होते हैं, ये पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी शो करता है, जिसके कारण कोलेस्ट्रॉल भी लो करता है हमारी बॉडी में और साथ-साथ जिनको हाई बीपी की प्रॉब्लम है उसे भी कंट्रोल में लेके आता है। सेसमे सीड जो है कॉपर, आयरन और विटामिन बी सिक्स का बहुत ही एक्सीलेंट सोर्स है, जिसके कारण जिन लोगों में हीमोग्लोबिन की कमी होती है उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सोर्स बन जाता है। इसके अलावा सेसमे सीड जो है मैलिग्नेंट मेलेनोमा और ह्यूमन कोलोन कैंसरस सेल पे बहुत ही अच्छे से काम करता है, उन सेल्स को इनहिबिट करता है। इसके अलावा सेसमे सीड जो है हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा काम करते हैं, हमारे स्किन में ग्लोइंग इफेक्ट लेके आते हैं और इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि सेसमे सीड जो है क्विकली हमारी स्किन में डीपली पेनिट्रेट कर जाते हैं और फ्री रेडिकल्स जो होते हैं हमारी स्किन में उसको न्यूट्रलाइज करते हैं, जिसके कारण ये हमारी स्किन में एंटी एजिंग इफेक्ट शो करता है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसके अलावा सेसमे सीड जो है यूवी प्रोटेक्टिंग एजेंट है, तो एक तरह से अगर हम सेसमे सीड को अप्लाई करते हैं तो ये नेचुरल यूवी प्रोटेक्टर है हमारी स्किन पे, हमारी स्किन को यूवी से बचाता है। सेसमे सीड में इंसेक्टिसिडल और बैक्टीरियासिडल प्रॉपर्टी भी होती है, क्योंकि इसमें सेसमोलिन प्रेजेंट होता है, जिसके कारण अगर इसे हेयर्स पे अप्लाई किया जाए तो जिन बच्चों में लाइस इन्फेस्टेशन यानी कि जुएँ होती है, उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर हम बेसिकली देखें तो इसमें ज़्यादा कंटेंट जो है ऑयल का होता है, जिसके कारण इसमें ऑक्सीडेटिव स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और इसी के कारण इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। तो सेसमे सीड से हमारे ब्लड में भी एंटीऑक्सीडेंट लेवल बढ़ जाते हैं, जिसके कारण ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस या फ्री रेडिकल्स जो होते हैं वो इनिबिट होते हैं, न्यूट्रलाइज होते हैं, ख़त्म होते हैं, जिसके कारण जो कि मेजर कारण है क्रॉनिक डिजीज़ का। तो इसलिए अगर देखा जाए तो सेसमे सीड बहुत ही पोटेंट एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी रखते हैं। सेसमे सीड जो है हमारे थायराइड हेल्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसमें सेलेनियम प्रेजेंट होता है जो कि थायराइड ग्लैंड में सबसे हाईएस्ट कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होता है। और बाकी न्यूट्रिएंट्स जैसे कि zinc, copper, iron, vitamin B six जो कि थायराइड हार्मोन को बनाने में ज़रूरी होते हैं। तो अगर पूरा मिला के देखें तो सेसमे सीड जो है हमारे थायराइड ग्लैंड के लिए, हमारे थायराइड की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फूड है। इसके अलावा सेसमे सीड जो है हमारी बोन हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो 30 ग्राम्स यानी कि 3 table spoon of sesame seed अगर डेली लिया जाए तो ये जो है 22% ऑफ हमारी डेली कैल्शियम की रिक्वायरमेंट को पूरा करता है। तो इस तरह से इसमें बाकी चीज़ें भी प्रेजेंट होती है जैसे कि मैग्नीशियम, फॉस्फोरस, तो ये एक जो है कंप्लीट पैकेज बन जाता है हमारी बोन की हेल्थ के लिए। सेसमे सीड जो है वो हार्मोनल इम्बैलेंस में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, ख़ास तौर पे मेनोपॉज में, क्योंकि सेसमे सीड में या तिल में फाइटो एस्ट्रोजन प्रेजेंट होता है जो कि एस्ट्रोजन के स्ट्रक्चर से रिलेट करता है, उसके जैसा ही होता है। तो जब मेनोपॉज में एस्ट्रोजन का लेवल घट जाता है, डिक्रीज़ हो जाता है, तो फाइटो एस्ट्रोजन जो तिल में प्रेजेंट होता है वो उसके लेवल को पूरा करने की कोशिश करता है, जिसके कारण जो हॉट फ्लैशेस और बाकी प्रॉब्लम्स एस्ट्रोजन कम होने के कारण आती है उसको फाइटो एस्ट्रोजन जो है काउंटरेक्ट करता है और वो प्रॉब्लम जो है वो नहीं आती। इसके अलावा सेसमे सीड या तिल जो है वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा रहता है, क्योंकि इसमें फाइबर भी अच्छी अमाउंट में प्रेजेंट होता है। तो ये थे कुछ बेनिफिट्स, कुछ इंपॉर्टेंस जो सेसमी सीड के थे। अब हम बात करते हैं कि तिल को हम किस तरह से अपनी diet में इस्तेमाल करें, क्या सही तरीका है इस्तेमाल करने का। तो सबसे पहले हमें वो तिल लेने चाहिए जिनके जो कवर होते हैं, सीड कोट होता है, वो इंटैक्ट हो, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिशन प्रेजेंट होते हैं, ख़ास तौर पे कैल्शियम या जिंक, जो उनके छिलके उतार देने के बाद उसमें चले जाते हैं। दूसरा ये है कि जो तिल होते हैं जब हम उसे इस्तेमाल करते हैं तो उससे पहले उसे रोस्ट कर लेना चाहिए। और ये देखा गया है कि तिल को अगर 100 डिग्री सेल्सियस के आसपास हम रोस्ट करते हैं तो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो एनहांस हो जाती है और इसमें जो कंपाउंड जैसे कि लिग्नेंस, ग्लाइकोन्स, ए ग्लाइकोन्स जो प्रेजेंट होते हैं वो और भी अच्छे से एक्सट्रैक्ट हो सकते हैं। और ये देखा गया है कि इससे जो फाइटिक एसिड होता है जो इन सीड कोट में होता है वो रिमूव हो जाता है। और दूसरा क्या कर सकते हैं हम, जब इसको रोस्ट कर लेते हैं तो उसके बाद हम इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं। अब ग्राइंड करने के बाद हम इसे अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं या हम इसे डायरेक्टली भी ले सकते हैं।
या फिर हम रोस्ट ना करें तो हम इसे सोक कर सकते हैं, हम इसे पानी में भिगो के उसके बाद इसको कंज्यूम कर सकते हैं, या फिर इसे में हम स्प्राउट भी कर सकते हैं। तो रोस्टिंग, स्प्राउटिंग या सोकिंग करने से क्या होता है कि इसमें जो फाइटिक एसिड कंटेंट होता है वो निकल जाता है। ये फाइटिक एसिड जो होता है ये इनडाइजेशन प्रॉब्लम कॉज करता है, जो कि ज़्यादातर सीड्स में नेचुरली प्रेजेंट होता है, एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है इन सीड्स का। तो जब फाइटिक एसिड अच्छे से निकल जाता है तो वो हमारी बॉडी में जो सीड्स होते हैं अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाते हैं, इनडाइजेशन या एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती और न्यूट्रिशन जितने भी जैसे कि कैल्शियम हो गया, ये सारे अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाते हैं। तो सेसमे सीड को, तिल को हम अलग-अलग तरीके से कंज्यूम कर सकते हैं। हम कोई भी आटा बना रहे हैं तो आटे के अंदर हम जो उसका हमने ग्राइंड पाउडर बनाया है सेसमी सीड का, तिल का, उसे हम ऐड करके कंज्यूम कर सकते हैं। आप कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं उसकी करीज़ में आप ऐड कर सकते हैं, जिससे जो ग्रेवी है बहुत थिक बन जाती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। आप कोई भी स्मूदी बना रहे हैं उसमें ऐड कर सकते हैं, सैलड में ऐड कर सकते हैं, या फिर जैसे कि पीनट बटर हम घर पे भी बनाते हैं कई बार, उसी तरह से सेसमे सीड या तिल के बीजों का भी बटर बनाया जा सकता है। या फिर हम तिल और गुड़ के लड्डू भी कंज्यूम कर सकते हैं। जैसे कि ज़्यादातर सर्दियों में जो है हमारे यहाँ पे कल्चर है कि हम तिल के, तिल और गुड़ के लड्डू कंज्यूम करते हैं, जो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं। ख़ास तौर पे विंटर्स में हमारे को जो है सर्दियों से, ठंड से बचाते हैं, कोल्ड कफ की प्रॉब्लम से भी बचाते हैं। तो ये कुछ चीज़ें थी जिस तरह से तिल को हम अपनी diet में ऐड कर सकते हैं। तो आप जैसे भी चाहें तिल को कंज्यूम कर सकते हैं। इवन अगर आप खाने के बाद तुरंत आप एक चम्मच रोस्टेड जो तिल के बीज होते हैं उसे डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हैं, तो ये हमारे जो खाने में न्यूट्रिशन को एडिशन देगा और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। बहुत सारी जो डिजीज़ है, क्रॉनिक डिजीज़ है, उससे हमें बचा के रखेगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा सेसमे सीड या तिल के बारे में। तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ-साथ बेल बटन दबाना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियोस जितने भी अपकमिंग वीडियोस हैं उन, उन सभी के आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, bye bye.